हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं और आज हम करने वाले हैं लेसन नंबर 18 पार्ट का नाम है हमारी जनजातीय कलाएँ। हमारी मतलब मध्य प्रदेश की जनजातीय कलाएँ। तो इस चैप्टर को आप ज़रूर पढ़ें, बहुत बढ़िया है। इसमें हमारी जो मध्य प्रदेश की ऐतिहासिक जनजातियाँ हैं और हमारे क्या क्या कलाएँ हैं उनकी, है ना, उनका रहन सहन कैसा है, इस बारे में हमको पता पड़ेगा। हम चलते हैं सीधे एक्सरसाइज पर। इसकी एक्सरसाइज में क्या क्या है हमको करने के लिए वो हम देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको करने के लिए इसमें क्या दिया गया है, Question Answer है कि जनजातीय कला प्रदर्शनी में क्या बताया गया था। तो बच्चों आपको बुक जो है हाथ में ले लेना है, उसके अनुसार मैं आपको जो है इसके Question Answer कराऊंगा, ठीक है। जनजातीय कला प्रदर्शनी में क्या बताया गया था, तो इसका सही आंसर है, देखो आप पेज नंबर पहला ही है जो इसका, वो आपका यहाँ मिल जाएगा इसका आंसर। देखो थोड़े बड़े हैं इसलिए मैंने आपको बुक में ही टिक कर दिया है, यहाँ से लेकर लिखना है यहाँ तक, ठीक है। तो देखो मध्य प्रदेश की विभिन्न जनजातियों की कलाओं को उनकी स्वाभाविक परिवेश में बताया गया था, ठीक है, स्वाभाविक परिवेश में बताया गया था। इतना भरना है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोला गया है आपसे, देखिए प्रदर्शनी को किन किन चीज़ों में से सजाया गया था, तो इसका आंसर आप यहाँ लिख सकते हैं, ये है आपका, ठीक है, कहाँ है, ये है। प्रदर्शनी को जगह जगह बांस पत्ती, पत्तों, सन सुतली और लकड़ी से बनी कलात्मक वस्तुओं से सजाया गया था, ठीक है। ये जो दिख रहा है आपको, इसमें आप इतना भर सकते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, देखिए कि मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियां कौन-कौन सी हैं। तो बच्चों मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियां कौन-कौन सी हैं ये मैं आपको यहाँ बताऊंगा। देखिए का, खा और ये है आपका गा। तो देखो यहाँ गोंड, भील, कोरकू, कोल, बेगा, मारिया और सहरिया प्रमुख जनजातियां हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको लिख देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछा गया है आपसे, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कहा गया है बच्चों कि, अच्छा इधर है, गोंडी चित्रकला को क्या कहते हैं। तो बच्चों गोंडी चित्रकला का आंसर है चीना। क्या बोलते हैं? चीना जो है गोंडी चित्रकला को कहते हैं। अगला है गुदनी चित्रकला में कौन सी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है, तो इसका सही आंसर है आपका बच्चों, इसका सही आंसर है क्या, सफ़ेद खड़िया या लाल मिट्टी का उपयोग किया जाता है। सफ़ेद खड़िया या लाल मिट्टी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब जो है आपके ऑप्शनल क्वेश्चन है, सहरिया जनजाति का अनाज भंडारण के लिए कोठी बनाई जाती है, उसे क्या बोलते हैं, तो उसका सही आंसर है पेई, ठीक है। गाता बनाने वाली जनजाति कौन सी है, तो वो है कोरकू। कोरकू जनजाति जो है गाता बनाती है। भीली चित्र के लिए, भीली चित्र जो है उसको क्या कहा जाता है, तो पिथौरा नाम दिया गया है, ठीक है। भील जो है भित्ति चित्र बनाती है, उसको कहा है पिथौरा। लाख बनाई जाती है किससे, गोंद से जो है लाख बनाई जाती है, गोंद से, ठीक है।
निम्नलिखित में सही गलत बताएं। तो जनजाति जो होती है, जनजातियां स्वभाव से ही कला प्रेमी होती हैं, बिल्कुल सही है। जनजातियों की दैनिक वस्तुएं कलात्मक नहीं होती, ये बिल्कुल गलत है। जनजातीय लोक कलाओं पर प्रकृति का प्रभाव नहीं है, ये भी बिल्कुल गलत है। जनजातीय जीवन की परंपराएं देश की अमूल्य धरोहर है, ये बिल्कुल सही है। गीत संगीत नृत्य जनजातीय परंपरा के महत्वपूर्ण अंग है, ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन है बच्चों, देखिए इन शब्दों के बहुवचन लिखिए। तो देखो, जाति का जातियां, मूर्ति का मूर्तियां, प्रति का प्रतियां, गति का गतियां, पत्ती का पत्तियां, स्त्री का स्त्रियां, कोठी का कोठियां और रोटी का रोटियां। इस तरह से आप इनको नोट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है देखिए आपको। अगला क्वेश्चन है, पाठ में आए युग्म शब्दों को छांटिए और उदाहरण के अनुसार लिखिए। तो देखो, पेड़ पौधे, तो पेड़ और पौधे, ठीक है। श्रृंगार पेटिका, तो श्रृंगार की पेटी, धनुष बाण, धनुष और बाण, पशु पक्षी, पशु और पक्षी, चांद सूरज, चांद और सूरज। ठीक है, इसको आप इस तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। इन शब्दों को शुद्ध उच्चारण कीजिए और लिखिए। तो बच्चों ये शब्द जो दिए गए हैं ना, इनका आपको शुद्ध उच्चारण करके यहीं पर भरना है। प्रदर्शनी भरा तो यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी। चित्रों तो चित्रों, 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 कृति, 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 सुप्रभा, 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 इस तरह से आप इनको भर देना है पढ़ के। ठीक है, अगला है उदाहरण के अनुसार शब्दों को मिलाकर भरिए। चित्र अंकित, चित्रांकित, पृष्ठ अंकित, पृष्ठांकित, निम्न अंकित, निम्नांकित और रेखा अंकित, रेखांकित। इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले चैप्टर में जल्दी। Take care.